नमस्कार। sitoplaadi churna के फायदे बताइए। ठीक है, मैं आपको फ़ायदे भी बताऊंगा और sitoplaadi churna कैसे बनाना है वो भी बताऊंगा, क्योंकि sitoplaadi churna आप घर में भी तैयार कर सकते हैं। पुराने समय के लोग अक्सर इसे घर में बना के रखा करते थे, क्योंकि मौसम बदलता है तो फेफड़ों से संबंधित, गले से संबंधित और cough से संबंधित रोग हो ही जाते हैं। अब मैं आपको बताया तो sitoplaadi churna आपने कैसे बनाना है। बंसलोचन जिसे तवासिर बोलते हैं, एक तवासिर हल्की क्वालिटी का आता है, बहुत सस्ता होता है, साठ सत्तर रुपये किलो मिलता है, वो नहीं लेना है। एक तवासिर दो से तीन हज़ार रुपये किलो मिलता है, वो वाला लेना है, ओरिजिनल होता है। मैंने तवासिर की वीडियो बना के बता भी रखी है। तो आपने तवासिर लेना है अस्सी ग्राम के करीब, जिसे बंसलोचन के नाम से भी जाना जाता है। मग पीपल लेनी है आपने चालीस ग्राम के करीब। छोटी इलायची के बीज लेने हैं बीस ग्राम के करीब। दालचीनी लेना है आपने दस ग्राम के करीब। इन सभी को पीस के पाउडर बनाना है। जब पाउडर बन जाए, इसमें धागे वाली मिश्री, जिसे काल्पिक मिश्री के नाम से जाना जाता है, वो मिश्री आप मिला के रखना चाहें तो मिला के रख सकते हैं, वरना ना मिला के रखें तो वही अच्छा है, क्योंकि बिना मिश्री के मिलाए हुए पाउडर ये आप लंबे समय तक रखेंगे, खराब नहीं होगा। तो अब करना क्या होगा, जैसे मान लीजिए किसी बीमारी में इसको घी में मिला के भी ले सकते हैं, किसी बीमारी में शहद में मिला के भी ले सकते हैं, किसी बीमारी में देसी खांड या मिश्री के पाउडर में मिला के ले सकते हैं। वो अपनी बीमारी के अनुसार अनुपान के साथ इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। ज़्यादातर बीमारियों में सुबह शाम इसका इस्तेमाल किया जाता है और इसके उचित मात्रा में लेने से कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता, ना ही इसकी कोई आदत पड़ती है। किसी को अगर यहाँ पे म्यूकस जमा होता है, ख़ास तौर पे हम कहते हैं साइनस में cough जमा हो जाता है, छींकें आती हैं, jukaam की शिकायत रहती है, नज़ले की शिकायत रहती है, टॉन्सिल्स बढ़ जाते हैं, गले में इन्फेक्शन रहता है, या फेफड़ों में इन्फेक्शन होता है, या दमे की शिकायत है, दमा एलर्जी है, या फेफड़ों का टीबी पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस की शिकायत है, तो ऐसे में आधा चम्मच चूर्ण एक चम्मच शहद में मिला के सुबह शाम इस्तेमाल करने से बहुत अचूक आराम मिलता है। और इस्तेमाल कैसे करना है, खाना खाने के एक घंटे बाद, और इसको इस्तेमाल करने के बाद कम से कम आधे घंटे तक कुछ खाएं पिए ना, ताकि इसका पूरा प्रभाव आपको दिख सके। हाथों पैरों में अगर आपके जलन दाह निकलती है, भड़क निकलती है, जिसमें हमारे कहते हैं नसें नाड़ियाँ कमज़ोर हो जाती है, उसमें खून दौरा अच्छे से नहीं हो पाता, तो ऐसी स्थिति में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं गुलकंद में मिला के।
चौथाई से चम्मच से लेके आधा चम्मच पाउडर एक चम्मच गुलकंद में मिला के सुबह शाम इस्तेमाल करने से दाह रोग की शिकायत दूर होती है। कईयों को मुंह में पानी बहुत बनता है या मुंह बार बार सूखता है तो उसमें भी आप गुलकंद में मिला के इसका इस्तेमाल करेंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। पाचन अग्नि पेट की अगर आपकी मंद पड़ गई है, जिससे खाना हजम नहीं होता, पड़ा रहता है, भूख नहीं लगती, तो ऐसे में इसका इस्तेमाल आप घी में मिला के करिए। घी में मिला के करिए कैसे? एक चम्मच घी लेना है और उसमें चौथाई चम्मच या आधा चम्मच पाउडर मिला के सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद चाटना है, तो मंद अग्नि की शिकायत दूर हो जाती है। जीभ कईयों को लगता है टेस्ट नहीं आ रहा किसी चीज का, जीभ शून्य पड़ गई है, मान लो जैसे हम ऐसे उठाते हैं तो उठ नहीं पाती है, या मान लीजिए छाती में पसली में किसी कारणवश दर्द हो रहा है, तो ऐसे स्थिति में इसको आधा चम्मच पाउडर को एक चम्मच शहद में मिला के चाटे। ऐसा करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है और जीभ की समस्या दूर होती है, छाती में दर्द की समस्या भी दूर हो जाती है। भूख ना लग रही हो तो ऐसी दशा में इसको घी में मिला के इस्तेमाल करिए और हल्का सा उसके ऊपर सेंधा नमक मिला के खाइए तो बहुत अचूक भूख लगती है और खाया पिया भी जल्दी हजम हो जाता है। कहते खाया पिया भस्म हो जाता है एकदम। शरीर में अगर आपको बुखार बना हुआ रहता है हमेशा, तो कहते हैं हम कई बार cough बढ़ जाने के कारण उसके इन्फेक्शन से भी शरीर में बुखार बना हुआ रहता है। तो अगर वैसे भी अगर आपको पुराने समय का बुखार रुका हुआ है तो आप इसको आधा चम्मच पाउडर को एक चम्मच महासुदर्शन सिरप में मिला के सुबह शाम इस्तेमाल करेंगे तो पुराने से पुराना बुखार भी आपका दूर हो जाएगा। अब कई लोगों के क्या होता है, ज़्यादातर देखा होगा नाक से नक्सीर आ जाती है, नाक की नस फटती है एक या दोनों की, कईयों की कईयों की ज़्यादातर लोगों को देखा होगा एक नाक से ब्लड आता है, कुछ लोगों को दोनों नाक से ब्लड आता है। तो मुंह से, नाक से, कान से, आंख से, आंख से तो आपने बहुत कम लोगों को देखा होगा, तो कईयों के रक्त आता है। तो ऐसी दशा में इसे आप एक चम्मच गुलकंद में आधा चम्मच पाउडर मिला के इस्तेमाल करने से उधर रक्त पित्त की शिकायत को ये दूर कर देता है। गुलकंद में मिला के इस्तेमाल करने से बढ़े हुए पित्त को, गर्मी को शांत करता है, बढ़े हुए पित्त दोष को शमन करता है। शहद में या घी में इस्तेमाल करने से बढ़े हुए cough दोष को या cough को कम करता है, उसको संतुलित मात्रा में कर देता है। कई बार बच्चों को सूखा रोग हो जाता है, जिसमें बच्चे का पेट तो बढ़ जाता है मगर हाथ पैर सूख जाते हैं, बिल्कुल बच्चा एकदम ऐसे सूखा रोग से ग्रस्त हो जाता है। तो ऐसे में परवाल पिष्टी एक चुटकी, चौथाई चम्मच sitoplaadi churna, एक चम्मच घी में मिला के इस्तेमाल करने से बच्चे का पेट बढ़ा हुआ जो होता है वो भी अंदर चला जाता है और शरीर में खाया पिया भी लगने लग जाता है, मतलब सूखा रोग की शिकायत दूर हो जाती है। बलगमी खांसी अगर आपको तंग कर रही है, बहुत पुरानी है, तो आप इसको शहद में मिला के इस्तेमाल करिए सुबह शाम। अगर आपको सूखी खांसी तंग कर रही है तो आप इसको घी में इस्तेमाल करिए सुबह शाम, खाना खाने के एक घंटे बाद खाइए। अगर आपको सिर दर्द बहुत तंग कर रहा है तो गाय के घी एक चम्मच लेके उसमें आधा चम्मच पाउडर मिला के सुबह शाम इस्तेमाल करें तो सिर दर्द भी दूर होता है, माइग्रेन की समस्या भी दूर हो जाती है। कईयों को टेंशन के कारण या कईयों को मान लीजिए कि नसों में कमजोरी, खुश्की के कारण, या मान लीजिए कईयों को cough चढ़ने के कारण यहाँ पे नज़ला जमा हो जाता है, उसके कारण भी, कईयों को एसिड गैस चढ़ने के कारण माइग्रेन उत्पन्न हो जाता है, तो ऐसी दशा में समस्या दूर हो जाती है और रोगी बिल्कुल स्वस्थ हो जाता है। मैंने sitoplaadi churna के आपको इतने सारे फायदे बताए, तो आप इसे घर में बना के रख लीजिए, बहुत आसान है। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप किसी कंपनी का भी इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।